ज़िंदगी में एक बड़ा मलाल ये रहा कि उनको उनका ड्यू नहीं मिल पाया। जब क्या होता है कि जब आप इंसान अपनी औलादों से वो उम्मीद रखता है जो वो खुद ना कर पाए, ठीक है। तो मेरे वालिद साहब ने मुझे कहा था यार अब्बा जी के लिए कुछ करना है यार तो, ठीक है। तो मुझे याद है दो हज़ार बारह में अच्छे आर्टिस्ट थे, नाम था उनका, बड़े मशहूर आर्टिस्ट थे वो अपने दौर के ठीक ठाक आर्टिस्टों में से थे, top grade sarangi player, all India radio में ग्रेडिंग होती है, बी, बी हाई, ए, टॉप। और उस वक्त उस दौर में तीन ही सारंगी थे जो टॉप ग्रेड थे, उस्ताद सुल्तान खान साहब, पंडित रामनारायण जी और मेरे दादा, और बाद में और भी लोग हुए, पर उस दौर में वो टॉप थ्री लोगों में से थे जो सारंगी बजाते थे और टॉप ग्रेड हुए, और उसका बड़ा फख्र है हम लोगों को। तो आ, मैंने उस वक्त उनसे फाइलें मंगाई थी उनकी, ठीक है। तो जब फाइलें मंगाई तो फिर उसके बाद मैं दिल्ली में था, तो दिल्ली में आप रहते हो तो आपको लगता है कि यार कुछ ना कुछ तो मैं कर ही लूँगा टाइप का, एक तो अपना ओवर कॉन्फिडेंस का भी सीन है। मुझे, मुझे ऐसा लगता था कि उनके साथ मैं अपना कम्युनिकेशन थोड़ा और बेटर कर सकता हूँ। उनकी नाराज़गी थी मुझसे कि मैं सितार नहीं बजाता हूँ इस बात की, तो मुझे लगता था कि मैं कभी ना कभी मना लूँगा उनको। और एक वक्त आया जब वो मान गए, पर मैं पढ़ नहीं पाया उस बात को कि वो मान गए और उसके बाद वो चले गए। तो वो जो एक खालिश थी, वो जो एक थैंक यू बोलना रह गया मेरा उनको, उसके बारे में ये स्पेशल है। और उनसे जो सीखा मैंने बहुत सारा सीखा। आ, एक बात जो बहुत लोग ना कि मैं साहब अपना रहता हूँ, मैं किसी के पास नहीं जाता हूँ कभी फलाने टाइम का, मैं सबके पास जाने को तैयार रहता हूँ। मैं तो मुझे जैसे मैं बहुत सारे लोगों के पास जाने को तैयार रहता हूँ। मुझे अगर लगता है कि किसी के पास सिखाने के लिए कुछ है तो मैं तो बिल्कुल उसके पैरों में बैठ जाऊँगा यार। मुझे इतनी सुंदर लगती है ना ये बात, क्योंकि क्या है कि बड़े लोगों के, गुणीजन लोगों के सानिध्य में रहने से भी आप बहुत चीज़ें सीखते हैं, उनको करते हुए देखने से, उनको होते हुए देखने से। अगर आप किसी अपने से बेहतर इंसान के आसपास भी रहते हैं ना, आपको लगेगा पहली नज़र में कि आपका वक्त बर्बाद हो रहा है। अगर आप समझदार आदमी तो आपका वक्त बर्बाद नहीं होगा, आप बहुत सारा सीख के निकलेंगे। और मेरे बचपन का एक बड़ा वक्त जो है वो उनके सानिध्य में गुजरा मेरा, उन, उनकी छत्र छाया में मैं रहा, उनके साथ साथ उनके पीछे पीछे रहा। मुझे नींद आती थी यार, वो लोग बोरिंग बातें करते थे आर्ट के बारे में, कल्चर के बारे में, पॉपुलैरिटी के बारे में, कैसे रहा जाता है, कैसे कंडक्ट करते हैं खुद को, शोहरत को कैसे संभाल के रखना है, आपकी तहजीब कैसी होनी चाहिए, बड़ों से कैसे इज्जत से बात करते हैं, छोटों से कैसे प्यार करते हैं। ये ना जब आप होते हुए देखते हो ना, तब आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आता है, बनस्बत इसकी कोई समझाए आपको। तो मैंने उनके साथ उनके जीवन को होते हुए देखा, उनसे बहुत सीखा है। जब लोग मुझसे पूछ के बात करते हैं ना कि ज़ाकिर कैसे रहता है, ज़ाकिर कैसे, everybody else in my industry behaves in a very different manner and I behave in a very different manner for this very reason, because my training was like an Indian classical musician. My training is that I try to copy my grandfather, the way he used to behave, the way he used to live, the way he used to, he used to do it. निर्मोही भाव से छोटों को प्यार करना, देना सबको, लेना किसी से भी नहीं, ये मैंने उनसे सीखा यार। मुझे ख्वाब आया उनका आ, कल सुबह, और ये बहुत दिनों बाद आया, तीन चार साल बाद मुझे उनका ख्वाब आया, और वो इतना ऐसा लगा ना मेरे को कि अरे यार वो अब्बा जी हूँ। उन्होंने ऐसे चार पाँच हज़ार उनके हाथ में थे और कुछ तो बात हो रही, घर में कोई शादी वादी है और सारे कज़न्स मुझे दिख रहे हैं और ये और वो आया और वो बात कर रहे हैं और वो उनके कपड़े हैं और वो उनके लाल मेहंदी कलर के बाल और उन्होंने मुझे कुर्ते में से चार हज़ार रुपये पाँच हज़ार रुपये से ना पाँच पाँच सौ के नोट अगर मोड़े हुए हों, नॉट लाइक पूरे मोड़े हुए बट जस्ट वन फोल्ड, कि ये रख ले तू, कि तूने पहले कभी मांगे नहीं ना, तेरा बनता है, तूने उस टाइम नहीं लिया ना, ले ले अब।
और मैंने बोला, नहीं नहीं, अब्बा, पैसे नहीं चाहिए, पैसे नहीं चाहिए, पैसे नहीं चाहिए। मेरे पापा बोले, ले ले ले, अब्बा दे रहे, ले ले ले। और वो बस मुझे, वो सपना मेरा कल सुबह का सपना है वो।
क्योंकि वो शायद सपना नहीं था।
हाँ पता नहीं, वो, वो उनका आशीर्वाद है यार, उनके आशीर्वाद के साय में चलते हैं हम तो। बहुत कम बार होता है कि आपके बड़े बुज़ुर्गों को आपको देखने का मौका मिले। कहते हैं ना कि आ, सब लोग उनको साहब अब्बा जी बोलते थे, खां साहब बोलते दादाजी बोलते थे। मैं उनको खां साहब बोलता था कभी, ठीक है, कभी उस्ताद बोलता था उनको, है ना। सब लोग अब्बा जी अब्बा जी अब्बा जी अब्बा जी कहते थे। मैं खां साहब क्या हाल है, खां साहब बोलते तू मेरा दोस्त है यार। तो दोस्त की हैसियत से उन्होंने मुझे बड़ा बराबरी का दर्जा दिया। जब मैं उनके साथ घूमता, बहुत मजाक किया मैंने उनके साथ, बहुत गपले किए, कोल्ड ड्रिंक पी जाते थे उनके नाम के हम। <laughs> तो वो सारे अनुभव मुझे ऐसा लगता था कि उनसे जो हमने सीखा, अब क्या बड़े परिवार में जब एक कोई बड़ा आदमी होता है ना, तो पूरा पूरा यूनिवर्स उसी के अराउंड घूमता है।
हम्म।
बरगद के पेड़ के नीचे जब पलते बढ़ते हो तो आपको लगता है ये बरगद का पेड़ ही गलती है हमारी।
हम्म।
आपको उस दिन तक उसकी अहमियत का एहसास नहीं होता जब तक वो टूट ना जाए, वो उखड़ ना जाए। तो मेरे ख्याल से जब वो नहीं रहे तो हमको बहुत चीज़ें एहसास हुई। तो फिर मैं उनके बारे में लोगों को बताता था कि पता है हमारे दादा ऐसे थे, ऐसे थे, ऐसे थे। बड़ी फनी फनी बातें। हम लोग तो बचपन से अब्बा जी को क्रिटिसाइज करना हमारा फुल टाइम काम है। हमने पूरी जिंदगी किया कि अरे यार अब्बा ऐसे, अब्बा ऐसे, अब्बा ऐसे, अब्बा जी ऐसा करते हैं, अब्बा जी ऐसा करते हैं, अब्बा जी ऐसा करते हैं। पर जैसे जैसे जीवन बढ़ता जा रहा है, उम्र बढ़ती जा रही है, और उनको करते हुए देख देखने से जो चीज़ें मैंने सीखी, उनको जब मैं होते हुए देख रहा हूँ तो वो इतना मैजिकल लग रहा है। मुझे लग रहा है कि ये तो मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा गिफ्ट था। हर वो लम्हा, हर वो पल जो मैं उनके साथ था, जहाँ मैं बोर हो रहा था, जहाँ मुझे लगता था अरे यार ये क्या है यार, वो सब मुझे जो है ऐसा है, वो शेर है ना कि न जाने कौन दुआओं में याद रखता है, मैं डूबता हूँ समंदर उछाल देता है। तो अगर आज मैं यहाँ पे इस वक्त बैठकर अगर ये सब कह पा रहा हूँ तो शायद उसके अंदर मेरे वालिद साहब का, मेरी अम्मी का, मेरे दादा का बड़ा हाथ है। तो उनके बारे में बात करने का मौका मुझे मिला तो मैंने करी।
मैं आपसे हमेशा ये पूछना।